Hey guys welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? meri duniya में आप सबका स्वागत है। आशा करती हूँ जो जहाँ होंगे वहीं स्वस्थ और मस्त होंगे। तो चलिए आज का blog किचन से, किचन के साथ साथ घर की क्लीनिंग के साथ साथ स्पेशल होने वाला है, क्योंकि आज मैं गई थी मार्केट, क्योंकि मुझे बहुत कुछ सामान लेना था घर के लिए और बहुत दिन से मुझे छुट्टी नहीं मिल रही थी ऑफिस से। तो आज मैंने प्लानिंग कर लिया था कि आज मेरा नाइट ड्यूटी है, उसके पहले मैं मार्केट जाके रहूँगी, तो आप लोगों को साथ में शेयर करूँगी। यहाँ पर ना रिजनेबल रेट में हंड्रेड रुपीज़ फिफ्टी रुपीज़ में बहुत कुछ मिल जाता है, तो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी क्या क्या लिया। और यहाँ पे देख सकते हैं कबूतर है कि क्या है, प्लीज़ इसे कमेंट्स करके बताइएगा। और ये morning morning ना मेरे घर पे आ जाता है, इसको जितना भी भगाओ भागता नहीं है। फिर मैं इसका आवाज़ सुन के ना मैं इसको भगा रही थी, प्रिंस उठ गया और उसको ऐसे करके भगा देता है। प्रिंस भी उठ चुका है और मैं करूँगी घर का और, और सारे काम कर लूँगी। प्रिंस यहाँ सो के उठ चुका है, लेकिन बिस्तर भी है, पता ही है विंटर सीजन आ जाता है तो थोड़ा सा इंसान का लेजीनेस आ जाता है। और यहाँ पे मैं कर लूँगी घर का पूरा क्लीनिंग। घर की क्लीनिंग करने के बाद से मेरे घर का पूजा पाठ देख सकते हैं सब कुछ कंप्लीट हो गया है। मैं घर पे कर लेती हूँ। सुबह सुबह पूजा कर लेने से ना गाइस आपके मन में शांति मिलता है। एक यही तो है, भगवान ही है जिनके सहारे हमारी लाइफ चलती है और मेरी तो चल, उनके सहारे ही चलती है। मैं बहुत विश्वास करती हूँ भगवान पे। मेरे साथ ऐसा बुरा हो गया है, सब लोग बोलते हैं भगवान को क्यों मानती हो, तुम्हारे संग तो ऐसा हो गया, लेकिन नहीं, फिर भी मुझे लगता है कि भगवान ने अगर ज़िंदगी दी है तो कुछ सोच के ही दी है। मेरे हस्बैंड को साँसें दी है अगर भगवान ने तो सोच के ही दी है। जिनको नहीं पता है गाइस उनको बता दूं, मेरे हस्बैंड का एक्सीडेंट हो गया था जिसकी वजह से उनका बॉडी का कोई भी पार्ट्स काम नहीं करता है। लेकिन मुझे भगवान पे पूरा भरोसा है कि एक ना एक दिन वो ज़रूर ठीक हो जाएंगे। और आप लोग भी मुझे ब्लेसिंग दे के जाइएगा। शायद आपके एक आशीर्वाद देने से गाइस आपका तो कुछ नहीं होगा, पर हो सकता है ना किसी की दुआएं मुझे काम लग जाए और मेरे हस्बैंड बिल्कुल ठीक हो जाए, तो वो IT पे हम लोग अच्छे अच्छे से अपने लाइफ को स्पेंड करें। और ये है मेरा बेटा गाइस, तो देख सकते हैं इसका सब कुछ मैं अकेले गाइस करती हूँ, घर के काम से लेकर बाहर का काम, ऑफिस का जॉब, घर को बेटे को देखना, सब कुछ। यहाँ पे प्रिंस को मैं नाश्ता करा चुकी हूँ और प्रिंस रेडी हो गया है। मुझे भी भूख लगा है, आपको पता ही है प्रिंस खुद खाता है तो मुझे भी बोलता मम्मी आप खाओ खाओ खाओ, तो उसके साथ मैं भी नाश्ता करते रहती हूँ, खाते रहती हूँ। फिर वो जब चला जाता है ना, ये देख लीजिए उसका स्कूल की गाड़ी आ गई है, उसके स्कूल की गाड़ी उसको लेने के लिए चली आती है। और बहुत चालाक है मेरा बच्चा, मतलब बहुत अच्छा है, वो सब कुछ बात को समझता है। इतना छोटा सा मम्मी कैसे सब कुछ मेंटेन करती है, ये सबसे बड़ी बात है। बच्चों को जैसे शिक्षा देंगे ना गाइस वैसे ही होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं नाश्ता कर चुकी हूँ और आई हूँ हस्बैंड जी को उठाने के लिए, तो ये भी अभी सो रहे हैं, आप देख लीजिए। इसके बाद मैं इनको उठाऊंगी, इनको ब्रश कराऊंगी, सब कुछ इनका कराना है। इनको देखते ना मुझे पहले रोना आता है गाइस, लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ। फिर उनको उठाने से पहले मैं खुद को स्ट्रॉन्ग देखिए चेहरे पे स्माइल लेके चली आती हूँ और इनको उठाऊंगी ताकि सारे काम इनका मैं कर सकूँ। वो बोले थोड़ा देर और सोएंगे, तो मैं बोली चलो ठीक है थोड़ा देर आप सो लीजिए और उसके बाद से मैं उनको उठाऊंगी। और आज मैं ये तब तक ये आलू का आप देख सकते हैं, आलू का एक चिप्स है गाइस। आप इसको ना पतला पतला काट के तीन घंटा चार घंटा पहले पानी में भिजो भिगो के ना आप रख दीजिएगा।
उसके बाद आप इसको फ्राई करके ना चावल, दाल या किसी भी चीज़ के संग ना खाइए, टेस्टी, बहुत टेस्टी लगता है गरम गरम। बस इसमें नमक डालना है और ज़्यादा कुछ करना चाहते हैं तो बादाम जो होता है ना, सूखी मिर्च और बादाम इसमें डाल के फ्राई कर लीजिएगा, इस बहुत ही यम्मी लगता है। ऐसे भी हम लोग बिहार से हैं तो हमारे यहाँ भात दाल आलू की भुजिया तो ऐसे ही भी फ़ेमस है, बट ये भात दाल, ये आलू की भुजिया नहीं है, आलू की चिप्स टाइप की है, बहुत टेस्टी होती है, तुरंत बन भी जाता है, दो मिनट लगता है। जब जो खाते हैं तो बनता है। तो अभी जा रहे हैं हस्बैंड को खाना देने, क्योंकि उनको दोपहर हो गया है और उनका ब्रश वगैरह सब कुछ काम कंप्लीट हो गया है। तो उनको मैंने बीच में भी देख सकते हैं मैंने इस साड़ी पहन लिया है और बीच में मैंने Manisha और Sachin के ऊपर एक वीडियो बनाया जो बहुत ही आप लोग को बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है। और यहाँ पर मैं हस्बैंड जी के लिए कर लूँगी खाना फ्राई। ऐसे तो सब खाना दोपहर को ही बना, सुबह को ही बना के मैं रख देती हूँ, आपको पता ही है चावल दाल सब कुछ बना हुआ है घर पे, देख ही सकते हैं दाल चावल सब्जी सब बनाया, लेकिन ये वाला चिप्स ना अच्छा लगता है थोड़ा गरम गरम खाने में। अगर इसको आप रख के खाएंगे ना तो अच्छा नहीं लगता है। अगर पहले बनाएंगे तो इसको फिर प्लास्टिक में बांध के रखना पड़ता है, जो भी है। तो इसकी वजह से मैं अभी जस्ट बनाई और फिर उसके बाद से हस्बैंड का खाना निकालूंगी। और चलिए हस्बैंड से आज आपको मिलवाती हूँ, उनको खाना खिलाने लेके चलती हूँ।
है गाइस, तो देख सकते हैं अभी हम लोग खाना खा लिए। मिस्टर एक बार हेलो बोलो ना। <laughs> हाँ, तो ये भी खाना खा लिए, इनको खाना खिला चुके हैं। तो चलिए ब्लॉग में बने रहिएगा और हम लोग जाएंगे मार्केट shopping करने, आप पूरे ब्लॉग में रहिएगा गाइस। देखिए अभी मैं रेडी हो गई, साड़ी को चेंज कर लिया क्योंकि साड़ी पहन के जाने में अच्छा नहीं लगता है मार्केट, क्योंकि बहुत दूर है मार्केट, एक डेढ़ घंटा मुझे यहाँ से जाने में लगेगा। तो अभी एक पंद्रह हो रहा है, तो पता नहीं उधर से कितना बजे तक रिटर्न आएंगे, तो ब्लॉग में बने रहिएगा। चलिए देखते हैं क्या क्या मार्केट करते हैं हम।
तो गाइस यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं मार्केट के अंदर। यहाँ पे देख सकते हैं two hundred, two hundred fifty के ऐसे सब करके कुर्ती सूट सब कुछ मिल रहा था। और ये स्वेटर मुझे बहुत ही अच्छा लगा था, एक सेकंड में दिखाती हूँ ये वाला, और ओनली इसका टू फिफ्टी रुपीज़ प्राइस था। तो आपके वहाँ इसका प्राइस कितना है? तो ये टू फिफ्टी में मिल रहा था, लेकिन मैं इसका ट्विंस खोज रही थी। मैं सोची मैं अपनी भाभी के लिए एक लूँगी और एक खुद के लिए लूँगी, लेकिन नहीं मिला, इसकी वजह से मैंने नहीं लिया। वो मुझे वाइट कलर दे रहे थे, मुझे वाइट कलर अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए गाइस मैं ली नहीं, मुझे पिंक कलर ही अच्छा लगा। और बाकी से एक ब्लू वाला अच्छा लग रहा था तो वो भी सिंगल पीस था, तो मुझे मैंने कोई भी नहीं लिया। और आगे चलिए दूसरे जगह से लेते हैं। ये जितने आप देख रहे हैं ना, ये टू हंड्रेड का स्टॉल लगा हुआ था, आप इसमें से कुछ भी टू हंड्रेड में ले सकते हैं। और भी आगे वीडियो में बने रहिएगा, बहुत अच्छा अच्छा है ना। ये सारे ज्वेलरी ना फिफ्टी रुपीज़ करके मिल रही थी। आप जो भी इयररिंग्स लीजिए, झुमके लीजिए, जो कुछ भी लीजिए, ओनली फिफ्टी रुपीज़ करके मिल रहा था। तो आपके वहाँ पर ना इस सब चीज़ों का कितना प्राइस है कमेंट्स करके बताइएगा। और इसमें से मैं ये कुर्ती भी ली हूँ, लेकिन ये पूरा वन थाउजेंड करके था, पूरा कुर्ती का प्राइस वन थाउजेंड था। और ये जो कुर्ती पिंक वाला है गाइस, इसका भी वन फिफ्टी प्राइस था। ये पीला वाला का पंद्रह सौ रुपये प्राइस था। किसी का फिफ्टी रुपीज़, किसी का देख सकते हैं सिक्स फिफ्टी का भी था, वन फिफ्टी का था, सारे अलग अलग प्राइस थे, अलग अलग ये था।
আবার নিয়ে আসবো কেন? हाँ।
एक ग्रीन वाला भी बहुत अच्छा लगा था मुझे। यहाँ पे ब्राइडल कलेक्शन का ना बहुत अच्छा अच्छा जूते चप्पल आप मिल रहे थे। आप चाहें तो ये टू वन हंड्रेड से स्टार्ट हो जाता है guys one hundred one hundred twenty fifty two hundred five hundred जैसा आप लेंगे वैसा इसका प्राइस है। तो बहुत ही अच्छा लग रहा था, मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा कलेक्शन। और आप देख सकते हैं ये पोटली वाला बैग अभी बहुत ही चला हुआ है, शादी ब्याह का सीज़न है तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये पोटली वाला बैग का ओनली टू हंड्रेड प्राइस है गाइस। आपके वहाँ पर इसका प्राइस कितना है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। उसके साथ ही साथ इसमें से आप कोई भी पर्स ले सकते हैं, थ्री हंड्रेड थ्री हंड्रेड का सेल था गाइस। तो आपको जो भी पसंद पस, पर्स पसंद हो ये three hundred three hundred fifty ऐसे ही दाम था सबका। और कॉस्मेटिक का सामान भी यहाँ बहुत रीजनेबल रेट में मिल जाता है, जो भी आपको पसंद हो तो चलिएगा घर चलिएगा। उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने क्या क्या लिया है। मैंने बहुत सारा shopping किया है, मतलब आपको बता नहीं सकती कितना सारा shopping किया है। तो है स्किन केयर से लेके makeup related, makeup brush, skin brush, सारी चीज़ आपको मिल जा रहे थे, रिजनेबल रेट में थे। अगर आपको भी चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा आपको क्या अच्छा लगा नहीं अच्छा लगा। यहाँ पे ज्वेलरी देख सकते हैं, ये fifty rupees, sixty rupees, seventy rupees, hundred, one hundred twenty ऐसे करके सब प्राइस था। जो आपको पसंद हो उसके हिसाब से आप ले सकते हैं। तो कैसा लगा आपको मेरा कलेक्शन, ये सब का सारे कलेक्शन, क्या आप कलेक्शन shopping कलेक्शन का वीडियो देखना चाहते हैं, मैंने क्या क्या shopping किया है तो प्लीज़ कमेंट्स करके बताइएगा। और यहाँ पे जंक ज्वेलरी मिल रही थी, आपको पता है ब्लैक पॉलिश, वाइट पॉलिश, यही सब। और छोटे छोटे जो क्लचर होते हैं ना गाइस, बहुत ही सुंदर मिल रहा था। यहाँ पे ब्रा, पेंटी सब कुछ मतलब अवेलेबल था, कुछ भी ऐसा नहीं है जो नहीं मिलता है। आपको जो लेना है आप ले सकते हैं। यहाँ पे इयरिंग्स देख सकते हैं और सब इयरिंग्स टू हंड्रेड के थे गाइस। यहाँ पे जितने इयरिंग्स देख रहे हैं आपको सारे जो भी लीजिए two hundred, two hundred, two hundred का सेल लगा हुआ था। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत अच्छा साड़ी वाला सूट था, अनकॉमन अनकॉमन सूट था गाइस। ये ट्वेल्व हंड्रेड का था जो। और ये सारे पर्स ना जो भी आप बैग लेना चाहें थ्री हंड्रेड। और ये ना घर में पीतल के जो होते हैं ना चैंगन वेल की ना क्या बोलते हैं उसको पता नहीं, जो घंटी घर में लगाते जिससे आवाज़ होती है, बहुत सुंदर लगा मुझे। एट हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का था, पीतल का ओम था। आप घर को डेकोरेट कर सकते हैं या अपने दरवाजे पे लगा सकते हैं। सूर्य भगवान थे, दिया वगैरह, ये सारे पीतल के यहाँ पे मिल रहे थे। तो सब कुछ मिलता है, ए टू जेड आपको घर का सामान मिलता है। तो आप चाहें तो यहाँ से shopping कर सकते हैं। अगर आपको और भी कुछ ज़्यादा डिटेल में देखना है तो आप मुझे कमेंट्स कीजिएगा, मैं ज़रूर शेयर करूँगी। और मैं अभी चल रही हूँ घर, क्योंकि शाम के बज गए हैं छः, छः बज चुका था गाइस। मैं घर पे रिटर्न जा रही थी। आप बाहर का व्यू देख सकते हैं, मैं बस में बैठी हूँ। बाहर पे सारे लोग मतलब विंटर सीजन आ गया है और अंधेरा अंधेरा जल्दी हो जा रहा है। छः बजे बिल्कुल अंधेरा हो गया था, आप देख ही सकते हैं। और मैं आ गई हूँ घर, तो चलिए ब्लॉग में बने रहिएगा।
से मैं आ गई मार्केट पे कर देखिए क्या क्या मार्केट लाई हूँ। यहाँ पे है मार्केट, वो जो सब प्लास्टिक दिख रहा है उसमें है मार्केट का, वो जो है उसमें है मार्केट। अभी बाबू को थोड़ा स्कूल भेज दो, उसको सॉरी वो थोड़ा ट्यूशन के लिए उसको रेडी कर दूँ, वो अभी पढ़ाई करेगा उसका। उसके बाद आप लोग के साथ शेयर करती हूँ ये सारी चीज़ मैं क्या क्या लाई हूँ घर के लिए, कौन सा ड्रेस क्या लिया आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। उसके पहले चलिए किचन में चलते हैं, मैं बना रही हूँ चाय, क्योंकि आ, दो घंटा मुझे जाने में लगा है और फिर रिटर्न आने में। तो यहाँ पे देख लीजिए मैं चाय बनाने जा रही हूँ।
चाय चढ़ा दिया है गैस पे, या किचन का हालत वैसे ही पड़ा हुआ है। अभी अब सब करके किचन ठीक करूँगी, उसके बाद से है मेरा नाइट शिफ्ट, तो नाइट में ड्यूटी जाना है। तो ब्लॉग में बने रहिएगा, चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा, अच्छा लगेगा तब।
तो आप लोग देखिए मैं मार्केट से आ चुकी हूँ और घर का पूरा हालत कैसा पड़ा हुआ है, लेकिन अभी चलते अभी मेरा मन नहीं किया ठीक करने का, क्योंकि अभी घर रात का खाना भी बनाना है और कहीं चले जाओ ना तो आपके घर की बैंड बज जाती है, आप सबको पता ही है। तो चलिए रात का खाना का तैयारी पहले जल्दी जल्दी कर लेते हैं। और जो चिप्स के लिए मैं काटी थी ना तो उसमें से कुछ बच गया था, तो उसको मैं आलू की भुजिया बना दूँगी, सूखा मिर्च और प्याज काट के डाल देंगे और साथ में ये तो ये दो मिनट में बन जाएगा, क्योंकि बहुत पतला पतला है और ज़्यादा कुछ मुझे बनाने का मूड भी नहीं हो रहा था, तो उसी बाबू के लिए इसको बना दी हूँ कि जल्दी जल्दी प्रिंस खा लेगा। उसके पापा और मछली था, आपको पता ही है सुबह मछली बना था तो उसमें से भी बचा हुआ था, दाल चावल मछली था। तो ऐसे करके सारे बर्तन वगैरह सुबह से ही पड़े हुए थे, क्योंकि मैं चली गई थी वहाँ पे, तो उसके बाद से मैं बर्तन नहीं क्लीन की थी, तो आज बर्तन बहुत ज़्यादा निकल गए थे। कहीं जाके आके ना काम करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता गाइस। मैंने बहुत सारा shopping किया है, इसके बाद वाला जो ब्लॉग जाएगा ना उसमें मैं शेयर करूँगी कि मैंने क्या-क्या लिया है और कितने का लिया है। आप कमेंट्स कीजिएगा कि आपको क्या मार्केट से रिलेटेड ब्लॉग, ब्लॉग देखना है, तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी। और बर्तन जम जाते हैं, आपके भी क्या बर्तन बहुत निकलते हैं गाइस? मेरे तो बहुत ज़्यादा बर्तन निकल जाते हैं और घर के काम करते करते सब कुछ हम लेडीज़ को ना जितना भी काम हो लगता है कि मतलब सुबह सो के उठो तब से लेके रात तक मैं कैसे मेंटेन करती हूँ मैं खुद ही जानती हूँ गाइस, बहुत काम हो जाता है। और तो आप लोग को मेरा ब्लॉग कैसा लग रहा है गाइस, क्या मैं आप लोग से कनेक्ट कर पा रही हूँ कि नहीं? एक हाउसवाइफ होके साथ ही साथ मैं ऑफिस में जॉब, घर का काम, पूरा घर क्लीनिंग, हस्बैंड की देखभाल, सब कुछ मैं कैसे कर रही हूँ यही शेयर कर रही हूँ अपने ब्लॉग में। तो आप लोग को मेरा ब्लॉग कैसा लग रहा है आप प्लीज़ कमेंट्स करके बताइएगा ज़रूर। और ना लाइफ में जब मुसीबत आती है गाइस तो सारे लोग ना बहुत स्ट्रांग हो जाते हैं। जब मैं अपनी मम्मी घर में थी तो एक गिलास पानी भी डाल के नहीं पीती थी, क्योंकि मैं बहुत ही मतलब पढ़ाई लिखाई में इस सब में ही करती थी। लेकिन ससुराल आने के बाद इतनी सारी जिम्मेवारी आ गई है, हम सब लड़कियों को आती है और सबको करना ही है और सब कुछ देख के करना रहता है। सबके ससुराल वाले अच्छे नहीं होते, किसी के अच्छे होते हैं, किसी के बुरे होते हैं, लेकिन हमको ही मेंटेन करके चलना पड़ता है। तो यहाँ पे आप फिर से देख लीजिए, हस्बैंड के लिए बना ली हूँ मैं ऑमलेट, पूरा किचन को कर ली हूँ नीट एंड क्लीन, सुबह के लिए हो गई हूँ परफेक्ट।
तो गाइस सारा काम हो गया है क्लीन, आप देख ही लिए किचन का सारा काम मैंने क्लीन कर लिया। तो चलिए अभी रूम में चलते हैं, क्योंकि आज आप सबको पता ही है आज मैं मार्केट चली गई थी, इसके वजह से आज घर का ये shopping करके लाई हूँ वो है। और एक घर का देखिए जो दिन का कपड़ा धोया था ये ला के यहीं पे रखा हुआ, क्योंकि आज मैं मार्केट चली गई थी तो कोई भी कपड़ा सूखा सूख गया है, भांज करके रखने मैं उसको सही करके रखने वाला तो कोई नहीं था। तो अभी मैं सारा काम करूँगी इस ब्लॉग में बने रहिएगा और देखते रहिएगा। कैसा लगता है आपको मेरा ब्लॉग, प्लीज़ आप तो शेयर कीजिए।